अच्छा तो आज हम बनाएँगे बहुत ही चटपटी मसालेदार आलू की bhandare wali sabji. खुशबू ऐसी है कि पड़ोसी भी आपके घर चले आएँगे, इतना इसकी तेज़ खुशबू और टेस्ट बहुत ही बढ़िया होता है, वो भी बिना लहसुन प्याज के। तो चलिए फटाफट इसे बनाना शुरू करते हैं। तो आज हम इस सब्जी को बिल्कुल halwai style बनाएँगे। तो उसके लिए हमने लिया है सबसे पहले खड़े मसाले, एक चम्मच साबुत जीरा, आधा चम्मच साबुत धनिया और आधी छोटी चम्मच सौंफ। इन खड़े मसाले को कूटकर सब्जी में डालने से सब्जी का फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है। एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। मसालों को हल्का दरदरा कूट लिया है। अब इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब सब्जी बनाने के लिए कढ़ाई गरम करेंगे। तो इधर कढ़ाई गरम हो गया है, इसमें डालेंगे दो चम्मच देसी घी। इस सब्जी को मैं देसी घी में बना रही हूँ, आप चाहे तो ऑयल में भी बना सकते हैं। और इसी में थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल भी डाल देंगे। कुछ खड़े मसाले लिया है जिसमें कि दो तेज़पत्ता, एक बड़ी इलायची, दो लौंग और चार काली मिर्च डाल देंगे ऑयल में। और साथ ही डालेंगे दरदरा कुटा हुआ मसाला। हल्का सा इसे चलाते हुए भून लेंगे ताकि कुटे हुए जो मसाले हैं वो तेल के अंदर अपना फ्लेवर छोड़ दें। आधी छोटी चम्मच हींग डालेंगे। हींग ज़रूर डालिएगा, हींग का फ्लेवर इस सब्जी में बहुत ही ज़बरदस्त आता है। अब डेढ़ इंच अदरक कद्दूकस करके ले लिया है, इसे डाल देंगे, मिला लेंगे अच्छे से। और अब जाएगा इसमें तीन मीडियम साइज़ के बारीक कटे हुए टमाटर, मिला लेंगे अच्छे से। और टमाटर के साथ हम नमक भी डाल देंगे ताकि टमाटर जो है वो जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। तो यहाँ पर हमने स्वाद के अनुसार नमक डाल दिया है। और आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी मिर्च पाउडर। इससे कलर बहुत ही बढ़िया आता है और ये तीखा कम होती है। सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। मिलाने के बाद अब डालेंगे इसमें आधा कप पानी। हलवाई बिल्कुल इसी तरीके से बनाते हैं, तो मैं आपको बिल्कुल वैसे ही बता रही हूँ।
अब ये जो आधा कप पानी डाला है, उससे टमाटर बहुत ही अच्छे से गल जाएँगे, मसाले भी भुन जाएँगे। तो हम इसे ढक्कन लगा करके कुक करेंगे। तो ढक्कन लगाने से पहले मैं इसमें डाल रही हूँ तीन साबुत मिर्च, बीच से चीरा लगा लिया है और ये काफ़ी तीखी वाली हरी मिर्च है, इसलिए मैं तीन डाल रही हूँ। अगर आपकी कम तीखी मिर्च है तो आप पाँच से छः डाल सकते हैं। अब इसे ढक्कन लगा करके कुक करेंगे चार से पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट हो गए हैं तो चलिए ढक्कन हटा करके चेक कर लेते हैं। टमाटर बिल्कुल गलने लगे हैं तो इसे स्पैचुला से बिल्कुल इस तरीके से मैश करते हुए हम चलाएंगे ताकि सारे टमाटर अच्छे से मैश हो जाए। और अब डालेंगे इसमें मसाले। तो यहाँ पर मैं डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक बड़ी चम्मच कसूरी मेथी। इन मसालों को मिलाते हुए दो मिनट तक भुनेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं मसाले ने ऑयल छोड़ दिया है और मसाले का कलर बिल्कुल चेंज हो गया है। मसाला अच्छी तरह से भुन गया है। तो इस स्टेज पर हम डालेंगे इसमें उबला हुआ आलू। तो यहाँ पर पाँच मीडियम साइज़ के उबला हुआ आलू लिया है, उन्हें हाथों से इस तरीके से क्रश कर लेंगे। सारे आलू को क्रश कर लिया है। तो पहले हम मसाले को एक बार मिला लेते हैं, उसके बाद क्रश किया हुआ आलू डाल देंगे। अब आलू को मसालों में अच्छे से मिक्स करते हुए एक मिनट तक भूनेंगे ताकि जो मसालों का फ्लेवर है वो आलू के अंदर बहुत ही अच्छे से आ जाए। आलू को मसालों के साथ एक से दो मिनट तक अच्छे से भून लिया है। तो अब डालेंगे इसमें पानी। पानी हमें अपने पसंद के तरी के अनुसार डालना है। अगर आपको गाढ़ी तरी पसंद है तो कम पानी डालें, अगर पतली तरी पसंद है तो ज़्यादा पानी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने दो कटोरी पानी डाला है। ग्रेवी में उबाल आ गया है। तो अब डालेंगे इसमें आधी छोटी चम्मच काला नमक और आधी छोटी चम्मच आमचूर पाउडर, पतले लंबे पीसेस में कटे हुए थोड़े से अदरक मिला लेंगे अच्छे से। और अब ढक्कन लगा करके कुक कर लेंगे सब्जी को।
तो यहाँ सब्जी को कुक होते हुए सात से आठ मिनट हो गए हैं। चलिए ढक्कन हटा करके चेक कर लेते हैं। तो यहाँ आप सब्जी को देख सकते हैं कितनी अच्छी दिख रही है, कलर और कंसिस्टेंसी भी अच्छा हो गया है। इस सब्जी को हम ऐसे भी सर्व कर सकते हैं धनिया पत्ता डाल करके इस स्टेज पर भी, लेकिन इसको और भी अच्छा और सुंदर बनाने के लिए हम इसमें एक तड़का लगाएंगे। तो उसके लिए एक तड़का पैन को गरम कर लिया है, उसमें डाल रही हूँ एक चम्मच देसी घी, थोड़ा सा हींग, आधी छोटी चम्मच कश्मीरी मिर्च पाउडर, मिला लेंगे चम्मच से। और अब सब्जी के ऊपर इसे डाल देंगे और गैस को ऑफ कर देंगे। धनिया पत्ता डाल देंगे ऊपर से। ये तड़का लगाने से जो सब्जी का कलर है ना वो बहुत ही अलग हो जाता है। और अब बिना मिक्स किए हुए इस सब्जी को ढक्कन लगा करके थोड़ी देर के लिए हम छोड़ देंगे ताकि ये जो सब्जी है वो अच्छे से सेट हो जाए। पाँच मिनट हो गए हैं तो चलिए अब सब्जी को ढक्कन हटा करके चेक कर लेते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं जो तड़के का कलर है वो सब्जी में किस तरीके से निखर कर आया है। अब सब्जी को इस तरह अच्छे से चलाते हुए मिला लेंगे और यहाँ पर आप सब्जी की कलर देख सकते हैं, कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, बहुत ही बढ़िया बनी है, बिल्कुल halwai style. तो मैं सजेस्ट करूँगी कि आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। बिना लहसुन प्याज की सब्जी है, ये एक देसी घी में बनी है, लेकिन स्वाद बहुत ही बढ़िया होती है इसकी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक शेयर खूब कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो इसी तरह की मज़ेदार रेसिपीज देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बगल में बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दीजिएगा, इससे मेरे आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाएगी। और फाइनली ये sabji ki recipe आपको कैसी लगी हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए मिलते हैं एक और मज़ेदार recipe के साथ।